नमस्कार दोस्तों, nishuscask में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं इस एपिसोड में एक अलग टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। कैसे है, अपने यहाँ ड्रिंक करने वाले काफ़ी लोग हैं, लेकिन ड्रिंक इंथुजियास्ट जो कहता हूँ, whisky इंथुजियास्ट, इसकी कमी है। उसका रीज़न यह है कि अपने यहाँ कई लोग कई बार कुछ ऐसी मिस्टेक्स कर लेते हैं ड्रिंक करते टाइम कि उनको ड्रिंक्स का जो एक्सपीरियंस होता है वो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, उसका मज़ा गिरगिरा हो जाता है और उसी की वजह से आगे चल के वो ड्रिंक एंजॉय करना या तो वापिस एक बार ड्रिंक करना उसके लिए जाते नहीं है, या तो फिर जो अपना ओरिजिनल ब्रांड है उसी को चिपक के रहते हैं। तो आज हम देखेंगे कुछ ऐसी मिस्टेक्स जो नॉर्मली ड्रिंक करते टाइम हमसे हो जाती है। यानी ये मिस्टेक्स कई लोग तो करते हैं, इवन मेरे से भी ऐसी मिस्टेक्स ड्रिंक करते टाइम हुई है, लेकिन फिर मैंने खुद को थोड़ा सा इसमें ध्यान दिया और एजुकेट कर लिया और उसके बाद मुझे जो ड्रिंक करने का मज़ा आने लगा तो वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। तो नॉर्मली जो drinking mistakes है उसके बारे में हम बात करेंगे और ये मिस्टेक सिर्फ whisky पीते टाइम नहीं, अलग टाइप के alcohal को कंज्यूम करते टाइम भी होती है। यानी रम, वोडका, जिन, बाकी के जो अल्कोहलिक ड्रिंक्स हैं वो पीते टाइम भी हम लोग कई बार कुछ गलतियां कर बैठते हैं और जिसकी वजह से हमें ख़राब एक्सपीरियंस मिलता है। तो उसे हम फाइंड आउट करेंगे कि क्या गलतियां हमारे से होती हैं और वो नहीं होनी चाहिए, इसके लिए ये एपिसोड मैं बना रहा हूँ। तो चलो देखते हैं पहली गलती क्या करते हैं हम। नॉर्मली हमारे से एक गलती हो जाती है कि हम प्रॉपर whisky बाय नहीं करते। हम जो whisky बाय करने जाते हैं, शॉप पे परचेस करने जाते हैं, तो वो टाइम पे हमारे से एक गलती हो जाती है कि हम लोग हमारी जो रूटीन whisky है वो ले आते हैं और उसी को कंज्यूम करते हैं। क्यों? तो वो whisky पीते टाइम हमें कुछ अच्छा एक्सपीरियंस मिला है या तो एक टेस्ट हमारी पैलेट डेवलप कर लेती है और उसी की वजह से वो हम लोग उसी whisky के लिए जाते हैं। लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ, मेरे हर एक एपिसोड में, मैं whisky वाला एपिसोड है तो उसमें मैं कहता हूँ कि you must read the label of the bottle and the box. वो बॉक्स को रीड कीजिए, वो लेबल को रीड कीजिए, ताकि हमें पता चले कि ये whisky कौन सी whisky है, यानी बर्बन whisky है, स्कॉच whisky है, ब्लेंडेड स्कॉच whisky है, सिंगल मॉल्ट है। तो इस तरीके से हमें पता चलेगा कि ये कौन से टाइप की whisky है। और दूसरी बात यह है कि ये फिर हमें ये भी पता चलता है उसमें से ये कौन से ग्रेन से बनी है, क्या इसमें माल्टेड बार्ले इस्तेमाल हुई है, इसमें कॉर्न इस्तेमाल हुआ है, इसमें राई इस्तेमाल हुई है, कि ये सबका ब्लेंड है। ऐसे अगर हम वो बॉक्स के ऊपर पढ़ें या तो बॉटल के ऊपर पढ़ें तब हमें ये पता चलता है कि वो whisky किस ग्रेन से बनी है या उसमें इंग्रेडिएंट्स क्या है। उसी के साथ हमें ये भी पता चलता है कि ये बॉटल कितने साल तक एजिंग की हुई है, यानी cask में जो एजिंग होता है वो कितने साल की है, यानी उसमें यंगेस्ट whisky कितने साल की है। उसी के साथ एक और बात हमारे नज़र में आनी चाहिए, वो ये कि ये कौन से देश की whisky है, स्कॉटलैंड की है, अमेरिकन whisky है, आयरिश whisky है, जापानीज whisky है या इंडियन whisky है। इंडियन whisky के बारे में तो मैं हमेशा बताता हूँ कि आजकल बहुत अच्छा इंटरनेशनल मार्केट में हावी हो रही है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि ये कौन से कंट्री की whisky है। बाद में और एक ध्यान देना चाहिए हमें ये कौन सी डिस्टिलरी से है, यानी स्कॉटलैंड में कई डिस्टिलरीज है, जैसे ग्लेन फेडी, ग्लेन लिविट और ग्लेन मुरांज है। ग्लेन में ही इतनी डिस्टिलरीज है और लेफ्रॉइग है। तो हमें ये भी पता होना चाहिए, इवन इंडियन whisky बाय करते टाइम हमें ये पता होना चाहिए ये कौन से डिस्टिलरी से है। तो उससे क्या होता है कि कई डिस्टिलरीज का रेपुटेशन बहुत अच्छा है, कुछ अच्छी अच्छी विस्कीज वो बनाते हैं। फॉर एग्जांपल पॉल जॉन है, then अमरूद है, रामपुर है, सिग्राम्स है। तो ऐसी कुछ डिस्टिलरीज अच्छी अच्छी विस्कीज बनाते हैं, तो हमें वो भी ध्यान देना है कि वो कौन से डिस्टिलरी से बनी हुई है। तो ये सब देखना, यानी मैं तो कहता हूँ आपको ये whisky एक्सप्लोर करनी चाहिए, whisky बॉटल या तो whisky बॉक्स जो है एक्सप्लोर करना चाहिए, उसके बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज लेना चाहिए ताकि हमें एक अच्छी whisky मिले। अच्छी whisky तो मिल गई, लेकिन हम एक सेकंड मिस्टेक ये करते हैं, हमेशा होती है हमारे से, इवन मेरे से भी पहले पहले होती थी, उसको मैंने खुद ने सुधारा, वो ये कि हमारी ड्रिंकिंग स्टाइल। जी हाँ, हम लोग कई बार ड्रिंक करते टाइम कोई भी ग्लास इस्तेमाल करते हैं, बट अगर आपको उस whisky का सही मज़ा लेना है तो आपको एक प्रॉपर ग्लास यूटिलाइज करना चाहिए। जैसे कि whisky के लिए हम नॉर्मली हाई बॉल ग्लास इस्तेमाल करते हैं या तो ओल्ड फैशन ग्लास इस्तेमाल करते हैं, जिसमें whisky ड्रिंक करने में मज़ा आता है। And if you are going for nosing and tasting, यानी मैं जैसे नोजिंग टेस्टिंग करता हूँ वो टाइम पे मैं ग्लेनकेन ग्लास इस्तेमाल करता हूँ, ये वाला। तो ऐसे अलग अलग टाइप के ग्लासेस अलग अलग ड्रिंक के लिए बनाए हुए हैं, तो उसका अगर हम इस्तेमाल करें तो हमें और मज़ा आता है ड्रिंक करने में और उससे एक अच्छा एक्सपीरियंस मिलता है।
बाद में हम जो whisky में पानी ऐड करते हैं वो भी हमें परफेक्टली देखना चाहिए कि कितना पानी हमें ऐड करना है ताकि whisky का जो टेस्ट है वो गिरगिरा ना हो जाए। तो कई बार लोग सॉफ्ट ड्रिंक ऐड करते हैं, सोडा वगैरह ऐड करते हैं, तो उसकी भी क्वांटिटी एक पर्टिकुलर होनी चाहिए ताकि you should enjoy the taste of the whisky. Actually मैं तो कहूँ whisky एक ऐसा ड्रिंक है जो एक्चुअल उसकी टेस्ट पीने में ही मज़ा आता है, लेकिन कई लोगों को whisky का एक्चुअल टेस्ट पसंद नहीं आता है तो वो लोग सॉफ्ट ड्रिंक और सोडा वगैरह ऐड करके उसे पीते हैं। That is their choice, no doubt about that कि जिसको जिस तरीके से whisky पीने में मज़ा आता है वो पिए, बट I will recommend कि original taste as it is रहे तो बहुत अच्छा रहता है। कई लोग नीट भी पीना चाहते हैं, तो नीट whisky पीते टाइम हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि कितने क्वांटिटी में whisky पीनी है और अगर नीट पीनी है तो कितना समय लेना चाहिए उसे, वो एक पैग कंज्यूम करने के लिए कितना समय लेना चाहिए। मेरा एक एपिसोड है इसके ऊपर, आप लिंक में जाके देख सकते हैं। और तीसरी बात यह है कि हमें ये सब करने के लिए थोड़ा सा, थोड़ा सा खुद को एजुकेट करना चाहिए कि हम खुद को अच्छी whisky पीने के लिए और अच्छा एक्सपीरियंस पाने के लिए हम खुद को एजुकेट करें। तो मैं यही कहूँगा कि अपनी ड्रिंकिंग स्टाइल को थोड़ा चेंज कीजिए और मैंने जो पॉइंट्स बताए उसके ऊपर ज़रा गौर कीजिए। बाद में हम लोग आते हैं अपनी थर्ड मिस्टेक जो हम लोग हमेशा करते हैं, इवन मेरे से भी ऐसी मिस्टेक्स हुई है, वो ये कि whisky स्टोरेज जो करते हैं हम, whisky कहाँ पे रखना है, तो उसके बारे में भी हम लोग कई गलतियाँ करते हैं। अगर आपके पास ग्लास से बना हुआ एक बार है जो जिसमें ग्लास लगी हुई है और आपने उसमें अगर बॉटल ओपन रखी है और ईस्ट साइड से या तो वेस्ट साइड से उसके ऊपर इवनिंग के टाइम या तो अर्ली मॉर्निंग के टाइम अगर उस पर धूप आती है तो that may ruin the taste of the whisky. जैसे मैं कहता हूँ कि whisky बॉटल धूप में नहीं आनी चाहिए और इवन बियर बॉटल ऑल्सो, तो वो अगर आती है धूप के कांटेक्ट में यानी सनलाइट के कांटेक्ट में, तो उससे थोड़ा सा जो whisky का टेस्ट है वो थोड़ा रुइन हो सकता है। तो उसके ऊपर हमें बहुत ध्यान देना चाहिए कि you should keep the bottle in dark and cool place. इसके लिए अगर आप whisky के साथ जो बॉक्स मिलता है उसी में रखें कंटेनर में, तो that will be better. और अगर बॉक्स नहीं है तो उसे हम कबर्ड में वगैरह रखें ताकि डायरेक्ट सनलाइट ना लगे। बाद में नेक्स्ट पॉइंट है कि उसका ऑक्सीडेशन हम कैसे कम करें। देखिए, whisky बोतल ओपन करने के बाद जो हम लोग कंज्यूम कर लेते हैं तो बाद में जो एरिया अवेलेबल रहती है उसमें एयर आती है, एयर में ऑक्सीजन रहता है and because of the oxygen जो बाकी की whisky है उसके टेस्ट में ज़्यादा दिन रखने के बाद बदलाव आता है। आप अगर whisky कंज्यूम करते हैं और उसमें ज़्यादातर whisky कंज्यूम हो गई है और एक 180 ml वगैरह whisky रह गई है उसमें, तो एरिया ऑफ the air वो ज़्यादा रहेगा बॉटल में, तो उसकी वजह से ऑक्सीडेशन उसका ज़्यादा उसके ऊपर असर करेगा और उसके टेस्ट में बदलाव आएगा अगर हम उसे ज़्यादा देर तक वैसे ही रखें। तो अगर हो सके तो consume that whisky at earliest, और अगर नहीं तो आप उसे एक छोटे से बॉटल में एम्प्टी करके छोटे से बॉटल में पैक करके रखिए ताकि उसका ऑक्सीडेशन कम हो और उसकी टेस्ट एज it is रहे। तो ये एक मिस्टेक हमारे से नहीं होनी चाहिए, इसके लिए आप ध्यान दीजिए। अब देखते हैं हमारी चौथी mistake, fourth mistake. Fourth mistake में हम करते हैं कि whisky जो हम लोग लेते हैं that is एक स्टेटस या तो एक प्रेस्टीज को देख के हम लोग लेते हैं। यानी हमारे नज़र में कुछ ऐसी डिस्टिलरीज है, ऐसी विस्कीज है जिसको बाय करने से हमारा प्रेस्टीज या तो स्टेटस थोड़ा बरकरार रहे या तो एक लेवल हम लोग मेंटेन करना चाहते हैं, उसके लिए हम लोग कितने भी पैसे डालते हैं। देखिए, मेरा कहना यह है कि भाई पैसे आपके हैं, whisky आपकी है, चॉइस आपका है, लेकिन आप अगर उसमें उतना पैसा डालते हैं तो क्या आप उस पैसे के लिए वो जस्टिस पाते हैं? आप एक स्टेटस के लिए एक पर्टिकुलर whisky का ब्रांड लेते हैं और कई बार ऐसे होता है कि एक पर्टिकुलर कॉस्ट की whisky जो हाई स्टेटस की है उसी कॉस्ट में एक बढ़िया, उससे भी बढ़िया whisky अगर मिलती है तो you should go for that whisky also, क्योंकि आपको उससे कुछ बढ़िया whisky भी मिलती है, तो उसके ऊपर भी आपको ध्यान देना चाहिए। Not only जो कॉस्ट है उसके ऊपर या तो जो ब्रांड है उसके ऊपर। यानी मेरे कहने का मतलब है कि उसे स्टेटस सिंबल मत बनाइए। So for that you must have little knowledge about buying the whisky. Because of that you can give justice to your money, hard earned money, उसको आप जस्टिस कर सकेंगे। तो ये एक मिस्टेक्स अनजाने में अपने से हो जाती है, तो उसे आप सुधार सकते हैं। हमारी इस एपिसोड की कवर की हुई मैंने पांचवी मिस्टेक जो कई बार हमारे से होती है, इवन मेरे से भी होती है, होती थी, अब मैंने खुद को कंट्रोल किया है। लेकिन कई इंथुजियास्ट लोग या तो जो ड्रिंक करने वाले लोग हैं वो क्वांटिटी यानी whisky ड्रिंकिंग क्वांटिटी पे ध्यान नहीं देते हैं। Drinking more quantity is not important. हमें जो ड्रिंक करना है वो ज़्यादा ड्रिंक नहीं करना है, हमें ज़्यादा सालों तक ड्रिंक करना है। तो इसके लिए हमें एक पर्टिकुलर क्वांटिटी, यानी मैं कहता हूँ ना हमेशा मॉडरेट ड्रिंकिंग कीजिए, तो वो इसीलिए कि हाँ, आप अगर मॉडरेटली ड्रिंक करेंगे तो उसका मज़ा भी आता है and you enjoy the moment also. उसमें सबके साथ ड्रिंक करने में मज़ा तो आता है एंड अपनी हेल्थ भी अच्छी रहती है। यानी मेरा कहने का मतलब ये है कि you don't abuse your health. जो अपनी हेल्थ है उसका ध्यान रखिए, ताकि जो नए नए ब्रांड्स आने लगे हैं अभी india में भी और फॉरेन के भी, तो उसको हम लोग टेस्ट करने के लिए अपनी हेल्थ तो अच्छी रहनी चाहिए, तब जाके हम लोग उसको एंजॉय कर सकते हैं। तो मेरा ये कहना है, हमेशा ये कहना है कि ड्रिंक करते समय एक पर्टिकुलर क्वांटिटी मेंटेन कीजिए। हाँ, एक आध बार ऐसे ठीक है, बट then also अगर आप रेगुलरली वीकली या तो अल्टरनेट डेज अगर ड्रिंक करते हैं या तो डेली ड्रिंक करते हैं, तो you should maintain the limit and you know the limit of moderate drinking, और वो आप फॉलो कीजिए, ऐसा मेरा कहना है। And simultaneously don't stick to one particular brand. इसका रीज़न तो मैंने कई बार बताया है कि एक तो उसकी आदत पड़ जाती है और वो अगर ब्रांड नहीं मिलता है तो you won't enjoy the other brand of brand whisky या तो other brand rum, gin, vodka, जो भी दूसरे ब्रांड का मिला तो आपको वो पार्टी में मज़ा नहीं आता है। क्यों? तो आपने खुद को एक आदत डाल के रखी है एक पर्टिकुलर ब्रांड को चिपक के रहने की या तो पर्टिकुलर ब्रांड लेते रहने की। So keep on changing the brand which is beneficial to you also, ताकि अच्छी अच्छी whisky टेस्ट करने को मिले और एंजॉय कर सके। तो दोस्तों, मेरा कहना है कि ये 5 गलतियां जो मैंने बताई है ये आप ड्रिंक करते समय ना कीजिए, और ख़ास जो whisky इंथुजियास्ट है उनको तो ये गलती नहीं करनी चाहिए, क्योंकि whisky एक ऐसी ड्रिंक है जिसमें बहुत बहुत टाइप ऑफ वैरायटी है, तो वो सब वैरायटी को एंजॉय करने के लिए हमें मज़ा आना चाहिए। तो दोस्तों, मुझे बताइए ये informative एपिसोड आप लोगों को कैसे लगा। एक कुछ मैंने एक स्टाइल ऑफ ड्रिंकिंग, यानी मेरा जो हमेशा स्लोगन है अपने nishuscask का, let's learn how to drink it right, आप लोग भी उसे इम्प्लीमेंट कीजिए ताकि आपको आगे चल के ड्रिंक करने में भी मज़ा आएगा। तो मुझे बताइए आप लोगों को ये एपिसोड कैसे लगा, और आप अगर चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और कितनी भी अच्छी whisky हो या वोडका हो, जिन हो, रम हो या कोई भी अल्कोहलिक ड्रिंक हो, ऑलवेज nishuscask यही कहता है कि drink moderately, don't drink and drive, drink responsibly and let's learn how to drink it right. Cheers to nishuscask.